हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं आपके पर्सन आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। टाइम की कोई भी लिमिट नहीं है, कोई भी पाबंदी नहीं है। ये रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है। सभी जेंडर्स, सभी रिलीजियंस, सभी कास्ट, सभी धर्मों के लोग, सभी ह्यूमंस इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। ओपन माइंड के साथ ही चेक कीजिए। प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए वीडियो को लाइक करें एंड अपने पर्सन को विजुअलाइज करें। सो लेट्स we check कि आपके पर्सन क्या महसूस कर रहे हैं आपको लेकर। मुझे फाइव कार्ड्स चाहिए पहले, उनकी करंट फीलिंग्स एंड आपके कनेक्शन की करंट सिचुएशन जानने के लिए। हो गए फाइव कार्ड्स। फर्स्ट कार्ड आया है क्वीन ऑफ वैंड्स, सेकंड आया है एस ऑफ पेंटिकल्स, थर्ड आया है द हर्मिट, फोर्थ आया है फाइव ऑफ पेंटिकल्स, देन आया है द व्हील ऑफ फॉर्च्यून। आइए बात करते हैं आपके कनेक्शन के बारे में कुछ। Aries, Leo and Sagittarius, Taurus, Virgo and Capricorn, Leo, Gemini energies काफ़ी प्रोमिनेंट हैं यहाँ पर। ये एनर्जीज आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकती हैं, आपके पर्सन के लिए भी प्रोमिनेंट हो सकती हैं। Three twelve twenty one thirty, one nineteen twenty eight ten, nine eighteen twenty seven, five fourteen and twenty three number काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। ये डेट्स इम्पॉर्टेंट हो सकती हैं आपके लिए या फिर आपके पर्सन के लिए। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप में से कई लोगों को टेन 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 इस तरह से वन जीरो वन जीरो करके एंजल नंबर्स दिखते होंगे, सिंक्रोनिसिटीज़ होती होंगी। कई लोगों को वन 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 दिखता हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। Nine nine nine, three three three, five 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 ऐसे एंजल नंबर्स दिख रहे हों। आइए अब इन कार्ड्स को रीड करते हैं। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ आपके कनेक्शन के बारे में कि आप इतने सुंदर, इतने हसीन हैं। अगर आप एक फ़ीमेल हैं और अगर आप मैन हैं तो आप रियल में बहुत हैंडसम हैं। आप इतने सुंदर और इतने अट्रैक्टिव दिखते हैं या दिखती हैं कि जिनको देखकर आपके पर्सन अपने ऊपर कंट्रोल ही नहीं कर पाए और उन्होंने आपको प्यार भरा प्रपोजल कभी सेंड किया था, जिसके बाद स्टार्टिंग में आप इस ऑफ़र को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं थे, लेकिन आपके पर्सन भी बहुत ज़िद्दी थे। उन्होंने ठान लिया था कि वो आपको पाकर रहेंगे और फाइनली उन्होंने अपनी जिद मनवा ली और आपने इस ऑफ़र को एक्सेप्ट किया। आप में से कई लोग सिंगल हो सकते हैं एंड आपके पर्सन मैरिड हो सकते हैं और ऐसी वाइब्रेशंस भी आ रही हैं कि आपके पर्सन ने ये आपसे छुपाया हो कि वो ऑलरेडी मैरिड है, या फिर आपको ये बताया हो कि वो मैरिड हैं और वो सेपरेशन लेंगे, वो डिवोर्स लेंगे, देन आपके साथ वेडिंग करेंगे। तो आपके पर्सन का आपकी तरफ अट्रैक्शन इतना ज़्यादा गया कि उन्होंने आपको प्रपोज़ किया, आपको कमिट किया, आपको हर एक वादा किया जो आप डिज़र्व करते थे, आपके सारे डाउट्स क्लियर करे और आपको हर एक कोस्ट पे पाना चाहा और फाइनली आपको पा भी लिया। लेकिन फिर धीरे धीरे क्या होने लगा कि इस रिश्ते में प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगी। अब आपका अटेंशन आपके पर्सन रहने लगे, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आप अपने पर्सन के बारे में सोचने लगे एंड आपके पर्सन अब आपसे तब बात करते थे जब उनका खुद का मूड होता था, या फिर अब आपके पर्सन तब बात करते हैं जब उनका खुद का मूड होता है। वो ये नहीं सोचते कि आपका क्या मूड है, आप क्या फील कर रहे हैं, आपको हर्ट हो रहा है। उल्टा वो ब्लेम आप ही को कर देते हैं कि आप मैच्योरली चीज़ों को हैंडल नहीं करते हैं, आप इमेच्योर हैं, आप उनकी फैमिली उनकी कंडीशंस को समझ नहीं पा रहे हैं। और अभी तक आपके पर्सन ने जो कि आपको शुरू में वादा किया था कि वो डिवोर्स लेंगे, वो सेपरेशन लेंगे, उस वादे पर भी वो अभी तक खरे नहीं उतरे हैं। कहीं ना कहीं वो आपके साथ भी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, घर पे भी टाइम स्पेंड कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि घर में उनकी वाइफ के साथ उनकी नहीं बनती है, जो कि मुझे दिखाई देता है कि उनकी वाइफ या उनके हस्बैंड के साथ उनकी अच्छे तरीके से नहीं बनती, जो कि वो सही बता रहे हैं। लेकिन स्टिल वो उनको छोड़कर आपको एक्सेप्ट भी नहीं कर पा कर पा रहे हैं और आपको भी आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं। मैं यहाँ पर फील कर पा रही हूँ बहुत बार आप लोगों ने आगे बढ़ने की कोशिश की है, कहीं शादी फिक्स करने की कोशिश की है, किसी और को चूज़ करने की कोशिश की है, लेकिन आपके पर्सन को ये चीज़ गवारा नहीं हुई एंड उन्होंने आपको इमोशनली स्टक रखा, आपको डोमिनेट किया। हो सकता है उन्होंने बोला हो कि वो आपके बिना जी नहीं पाएंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा, एंड आप भी ओवर इमोशनल हो गए।
मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन काफ़ी डोमिनेंट नेचर के हैं। अगर आप खुद से उनसे बात करना कम कर देते हो तो वो आप पे डाउट क्रिएट करने लगते हैं कि आप किसी और से बात कर रहे हो, आपकी लाइफ में कोई और है, आप उनके लिए लॉयल नहीं हो, आप उनके लिए ट्रस्टवर्दी नहीं हो। वो सारे ब्लेम्स आप ही पर डालने लगते हैं। अपनी गलतियाँ ना मानते हुए, ये एक्सेप्ट ना करते हुए कि वो आपको इग्नोर कर रहे हैं, बल्कि वो ये कहते हैं कि आप उन्हें इग्नोर कर रहे हो और आपका ध्यान कहीं और जा रहा है, जिसकी वजह से वो काफ़ी डिस्टर्ब है। तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं जिनसे ये रीडिंग रेजोनेट कर रही है। एंड आपको कहीं ना कहीं लगता है कि ये कनेक्शन डिवाइनली गाइडेड है and you guys are made for each other, but ऐसा नहीं है। मैं कार्ड्स को, रीडिंग को शुगर कोट नहीं करूँगी, जो कार्ड्स आ रहे हैं डायरेक्टली मैं बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स, करंट फीलिंग्स आपके पर्सन की अभी भी यही है कि आपके ऊपर उनका अट्रैक्शन तो बहुत है, आपसे फिजिकल हुए बिना, आपसे इंटीमेट हुए बिना वो ज़्यादा टाइम तक नहीं रह सकते। करंट फीलिंग्स उनकी ये भी है कि कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि ये कनेक्शन लॉन्ग टर्म चले, लेकिन वहीं द हर्मिट कार्ड है, वो इस कनेक्शन में आपको रिस्पेक्टेबल वैल्यू, दैट मीन्स आपसे मैरिड, आपसे आपसे मैरिड होना, आपसे मैरिज करना, एटसेट्रा एटसेट्रा, वो नहीं दे पा रहे, वो नहीं दे सकते। वो चाहते हैं कि आप भी उनके लाइफ में रहें एंड उनकी वाइफ और उनके हस्बैंड भी उनके लाइफ में रहें। फाइव ऑफ पेंटिकल्स हैं, वो दोनों सिचुएशन को एक साथ हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं और दोनों ही सिचुएशंस में day by day problems increase हो रही हैं। आगे व्हील ऑफ फॉर्चून है, कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि आपके साथ जो टाइम वो स्पेंड करते हैं वो काफ़ी आरामदायक होता है, रिलैक्सेबल होता है, लेकिन अगर आपकी तरफ से उन्हें टेंशन मिलने लगे तो वो आपको इग्नोर करने लगते हैं, आपको ब्लॉक करने लगते हैं। In and out, on and off इस रिश्ते में काफ़ी ज़्यादा रहता है क्योंकि वो आपकी तरफ से टेंशन और स्ट्रेस नहीं चाहते। आप इस रिश्ते में मैरिज चाहते हैं, वेडिंग चाहते हैं, एक रिस्पेक्टेड लाइफ चाहते हैं और आपके पर्सन इस कनेक्शन को ऐसे ही चला देना चाहते हैं बिना किसी रिस्पेक्टेबल पोजीशन के। तो इस वजह से आप दोनों के रिश्ते में मनमुटाव हो गए हैं। तो नेक्स्ट एक्शन आपके पर्सन का क्या होगा मैं चेक करती हूँ। मैं देख पा रही हूँ कि अगेन आप इनको मैरिज के लिए पूछेंगे और अगेन ये शांत रहेंगे, ना येस बोलेंगे ना नो बोलेंगे। द सन का कार्ड है एंड देन है किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड। डिवाइन आपके साथ हमेशा है और डिवाइन आपको सपोर्ट कर रही है, डिवाइन आपको गाइड कर रही है। द सन का कार्ड यहाँ पर ये बताता है कि डिवाइन आपको कहना चाह रही है कि आपके कनेक्शन की सारी नेगेटिविटी रिमूव हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको हिम्मत जुटानी होगी, आपको अपनी लाइफ से अंधेरे को मिटाने के लिए एफर्ट्स लगाने होंगे।
आपको ये सोचना होगा कि आपको सिर्फ फिजिकल relationship चाहिए, छुपना छुपाना चाहिए, इनका टॉक्सिक बिहेवियर चाहिए, गलती ये करें और निकालें आपकी और आपसे माफ़ी मंगवाएं, क्या ये सब चाहिए, या फिर एक रिस्पेक्टेबल मैरिड लाइफ चाहिए। ये आपको सोचना होगा, क्योंकि अपने घर को छोड़कर आगे बढ़ते हुए तो ये पर्सन ईजिली नहीं दिखाई देते, और अगर बढ़ेंगे तो ये बहुत ज़्यादा टाइम ले लेंगे। लेकिन कुदरत आपके साथ है जो आपको एक परफेक्ट गाइडेंस दे रही है कि अपनी लाइफ पे फोकस करो और अपनी लाइफ को ग्रो करने की कोशिश करो, अपनी लाइफ को फ्लोरिश करने की कोशिश करो एंड टॉक्सिक चीज़ों को अपनी लाइफ से बाहर निकालो। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो की एनर्जी आ रही है जो कि आपके लिए या आपके पर्सन के लिए प्रोमिनेंट हो सकती है। आपके लिए एक और गाइडेंस का कार्ड है एम्प्रेंस। डेफिनेटली आप एक अच्छी मैरिड लाइफ डिजर्व करते हो, चाहे तो आपको इस पर्सन से मिले, चाहे तो किसी और पर्सन से मिले। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको लाइफ में क्या करना है। आप क्लियरली अपने पर्सन से बात करें, अगर वो सब कुछ राइट टाइम पे आपको देने को रेडी हैं, it's well and good, otherwise आप एक अच्छे लाइफ पार्टनर को डिज़र्व करते हो। और डेफिनेटली अगर आप इस रिश्ते से मूव ऑन होते हो तो थ्री टू फाइव मंथ्स में आपके soulmate आपके लाइफ में एंटर करेंगे, जिनके साथ आपकी वेडिंग फिक्स हो सकती है और फाइनली फ्यूचर में हो सकती है। आपके पर्सन का आपके लिए क्या मैसेज है? आपके पर्सन का मैसेज ये है कि वो थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर नहीं निकल सकते, कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन उन्हें भी हर्ट करती है। वो तीनों सिचुएशन को एक साथ डील करना चाहते हैं, एक साथ हैंडल करना चाहते हैं, जिसमें पिस आप रहे हो सबसे ज़्यादा, क्योंकि वो तो मैरिड है, उनकी जो लाइफ है वो है ही, लेकिन कहीं ना कहीं आप सबसे ज़्यादा पिसोगे क्योंकि आप मैरिड भी नहीं हैं, आप सिंगल हैं, आपको रिस्पेक्टेबल लाइफ भी नहीं मिल रही है और आपको पीस ऑफ माइंड भी नहीं मिल रहा है, एटलीस्ट एक अच्छा इमोशनल सपोर्ट भी नहीं मिल रहा है। आपको इस कनेक्शन का बहुत टाइम तक वेट करना पड़ सकता है एंड इस कनेक्शन में इमोशन से ज़्यादा आपके पर्सन की तरफ से आपकी तरफ अट्रैक्शन है। इमोशंस आपकी तरफ से ज़्यादा हैं और अट्रैक्शन उनकी तरफ से ज़्यादा है। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए reading. Thank you so much for watching. If you like don't forget to thumbs up and share this in your group. Resonate की हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। ज़्यादा क्लैरिटी के लिए आप लोग personal reading बुक करा सकते हैं, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Bye for now, have a good day and take care.